रूटीन में अगर किसी भी Clause में अकेला Object है तो वो क्या हो जाता है, डायरेक्ट ही रहता है। पर ये बात जो है वो हर बार सही नहीं है। नॉर्मली ना 99% तो ये बात ठीक है, पर कुछ एक केसेस में ऐसा नहीं होता है। कब कब नहीं होता है, एक दो एग्जाम्पल देखेंगे। ये सेंटेंस देखो, he wrote me a letter, उसने मुझे एक लेटर लिखा। He wrote me a letter. पहले आप इसका एनालिसिस करो, जो रिटन सेंटेंस में एस यू सी है कैसे कैसे क्या क्या है। एस और ये वी। अब उसके बाद में उसने लिखा तो क्या लिखा, तो उसने लिखा और क्या लिखा और किसको लिखा, मेरे को। तो ये जो लेटर है वो तो क्या हो गया, Object, और मी भी क्या हो गया, Object. ये इनडायरेक्ट है और ये डायरेक्ट है। अब बताओ ये एक्चुअल है या इंटेंडेड है? उसने मेरे को लेटर लिखा तो एक्चुअल है या इंटेंडेड है? इंटेंडेड है, एक्चुअल नहीं है। चलो आप इसको इधर ले जाके और लिख के बताओ सेंटेंस कैसे लिखा जाएगा। He wrote a letter for me या to me? He wrote a letter to me, he wrote a letter for me, क्या आएगा? He wrote a letter to me. इसका मतलब है ये कैसा है, ये, ये एक्चुअल रेसिपिएंट है, ये इंटेंडेड नहीं है। जो टू लेगा वो ही एक्चुअल होगा। तो he wrote a letter to me, ये अनुभव से पता लगेगा। तुम्हें हिंदी में कैसे मालूम पड़ जाता है कि किताब फटी हुई है या किताब फटा हुआ है? बताओ, किताब फटी हुई है या किताब फटा हुआ है, कैसे समझ में आता है?
नहीं, किताब फटी हुई तो है, फिटे किताब फटा हुआ क्यों नहीं है? शर्ट फटा हुआ या शर्ट फटी हुई है? तो शर्ट तो फटी हुई है या फटा हुआ है, और किताब तो ये कैसे मालूम पड़ा कि फटी आएगा या फटा आएगा? बताओ, क्या नियम लगाए? है जी, किताब स्त्रीलिंग है, किताब स्त्रीलिंग है कैसे पता लगा? किताब स्त्रीलिंग है ये कैसे पता लगा? कौन सा टेस्ट करवाए थे? इसमें क्रोमोसोम एक्स एक्स है एक्स वाई है, कैसे ज्ञान हुआ आपको ये? डीएनए टेस्टिंग कहां से करवाई इसकी, बताओ? तो हिंदी व्याकरण में कौन सा डीएनए टेस्ट करते हो? वो हिंदी व्याकरण में ऐसा क्या ज्ञान है कि साहब किताब है वो स्त्रीलिंग बन गया है? अरे आ ई लगा के तो यही तो सवाल है कि आ ई लगा के देखो ये कैसे मालूम पड़ेगा आ या आ सही है ई सही आएगा कैसे ज्ञान? वो सही आ है या ई है ये पता कैसे चलेगा? प्रश्न तो यही है। गजब आदमी यार, हर कुछ हर कुछ फेंकना चालू कर दिए। वो पढ़ने से क्या फीलिंग आएगा? किताब तो फटी हुई है, जस्ता ही ऐसी ही है, तो इसमें कोई ज्ञान नहीं है, तुम्हें कुछ नहीं मालूम पड़ता है, सिर्फ आपकी मदर टंग है और सालों से ऐसा बोल रहे हो इसलिए आपको ऐसे सूट होता है। बाकी कोई व्याकरण से आता है, आ शेर ई शेर सब फर्जी बकवास सही है। ये जो ना आर कर लो और ई कर लो, वो तो उसको ज्ञान देते हैं उसको करना आ जाता है, लेकिन नए आदमी को तो साहब ये दोनों में ही नहीं मालूम पड़ता। जैसे मैंने कहा जिसमें टू आएगा वो एक्चुअल है और फोर आएगा वो रेसिपिएंट है, वो इंटेंडेड है। बस हमें कैसे मालूम पड़े कि टू सही है फोर गलत है? ये तुम्हें कैसे मालूम पड़ा कि गो की सेकंड फॉर्म वेंट ही होती है, गो की सेकंड गॉड नहीं होती है, जी ओ ई डी नहीं होती, वेंट ही होती है, कि कैसे मालूम पड़ा? तो ये कुछ चीजें बार बार करने से पता लगती है, एक्सपीरियंस से आती हैं, अनुभव से आती हैं। उसके बाद में हम ऐसी व्यवस्था नाम निकाले हैं। व्यवस्था पहले नहीं है, दिमाग में एक बात का विचार हटा देना। व्याकरण पहले है, भाषा बाद में है, it is कचरा कॉन्सेप्ट। व्याकरण पहले नहीं बनी है, पहले भाषा है, भाषा का व्यवहार में प्रयोग हम लोग कर रहे होते हैं, उसके बाद में हमने समानता असमानता देख के नाम निकालना चालू कर दिया। ये एक्चुअल, इंटेंडेड, ये सब ज्ञान बाद का बनाया हुआ है। हमने बैठे बैठे जचा लिया, अच्छा ये ओके, ये समानता दिखती है, ये असमानता नाम निकाल दो। तो ये नाम तो बाद में निकाले गए हैं, भाषा तो पहले ऐसे ही यूज में आ रही थी। He wrote to me, he wrote a letter to me, ऐसे जो लिखा जाता है, ऐसे ही बोला जाता है। तो अनुभव से पता लग जाता है कि हमारे पास यहाँ क्या उचित है, और जहाँ टू उचित है उसका नाम क्या है, एक्चुअल है।